लगा इसक जिन्नानों साच्छा परगट होया पैगे परवर से सब दुनिया दी करदा पढ़ दे अंदर रहे के लगा इसक जिन्नानों साच्छा परगट होया पैगे गट गट दिया चान नारा, दुनिया नो तारन या गया, सत्य गुर किरुपाल पियारा, दुनिया नो तारन या गया, सत्य गुर किरुपाल पियारा, दुनिया नो तारन या गया, रब बंदिदा धार के चोला, दुनिया दे विच्याया, अंतरिया में पुरक या ना में है किरुपाल सदाया, रब बंदिदा धार के चोला, दुनिया दे विच्याया, अंतरिया में पुरक या ना में है किरुपाल सदाया, आया किरुपाल बंदारा, अजाय बुनार सिदिये पागया, सत्य गुर किरुपाल पियारा, दुनिया नो तारन या गया, सब्सक्राइब बिन सत्य गुरु नरे रहत भोलाना खोजत फिर ते राह नहीं जाना बिन सत्य गुरु नरे रहत भोलाना खोजत फिर ते राह नहीं जाना इपरम संत सत्य गुरु कबीर सहब जी की बाणी है कबीर सहब जी आप पहले ही बाणी स्टार्ट करते वे ही कहते हैं कि जब तक की इस जीवों को सत्य गुरु का समागम ना मिले तब तक जो है सच्चाई का समझ आता नहीं देखो धनी धरमदास के रूप में हलाकि सत्पुरु उस ने वहां से योग जीत को भेजा था जिनके बैठक महा सुनने के उपर है और उनको वहां से भेजा जीवा उद्धार करने के लिए और वो भी यहां आकर के भूल भरम में पड़ गया ठाकुर पूजा करते बैठे धरी धरमदास के रूप में ठाकुर पूजा करते बैठे तो फिर परमात्मा सत्पुरु ने क्या किया दूसरा नमबर लड़का ग्यानी को बलाया कि ग्यानी जाओ हमने तो उनको जीवा उद्धार करने के लिए भेजा वो खुज जाके करम कार्णे में फस गया ठाकुर पूजा के सत्यनरा इन पूजा करते बैठा है जाओ और उसको चिताओ तो वो ग्यानी दूसरा नमबर का वो सत्पुरुस का लड़का यानि ग्यानी वो कबीर के रूप में आये और उन्होंने बहुत जो है कि कोशिस करने के बाद बहुत तस्ट उठा के धर्नी धर्मदास को फिर से जागरत किया और उन्ही के उपर उन्होंने अनुराग सागर भी लिखा है तो कहते हैं जब ऐसी ऐसी उची हस्तियां भी आकर कि इस दुनिया में भूल जाती है तो जियों की क्या गती है तो इसलिए कहते हैं जब तक कि सद्गुरु ना मिले और ओ सच्चाई का रास्ता ना बतावे तब तक समझ में आता नहीं तो कहते हैं इन जियों की इस्तिय क्या हो गई है देखो ये आत्मा सारी उस परमात्मा की अंसर है सब सत लोग सच्चंड की रहने वाली है और आत्मा परमात्मा ही है लेकिन इस काल और माया की नगरी में आकर या अपने आपको भी भूल गई अपनेगर भी भूल गई काते हैं ओ यहां की रहने वाली हो गई इसलिए संत महात्मा करके फिर बार-बार जाग्रथ करते हैं तो इस बाणी में इस जीव की क्या इस्तिती गती है किस तरह से संत आके जगाते हैं जबिर साब ने बड़ा चालदान दिया है। पाल पोस उनों की ना सयाना। अलाकात हुई और बारा दिन साथ रहके साथ में जाने के समय जब उसे वो घर पे लेके गए बड़ा अच्छा खाना पीना भी बनवाया। और जब दोनों खाने के लिए बैठे तो दो तीन ग्रास खाने के बाद में बरमचारी सादू को ख्याल आया। रहे मैंने तो पूछा नहीं तुम्हारा गुरू कौन है क्योंकि ये सिख थे तो इनके डाड़ी बाल तो बच्पन से छोड़ देते हैं। तो ओ बरमचारी सादू क्या समझा ये भी कोई गुरू मुक है। कोई सादू है समझ करके दोनों साथ में थे हरी दोार में। साथ में बनाना, खाना, दर्सन करना, आठ दस दिन साथ में गुजरे, फिर दोनों मिलके गाड़ी में जाने के समय पहले अमर देव जी का गाओं आया, तो अमर देव जी ने बरमचारी सादू से बिनन्तिक किया, महरा राज हम लो आठ दिन से साथ में हैं, तो एक दिन एक रात हमारे घर में रहके जाओ, उसने मान लिया, और घर में आया, तो आपने बड़ा खातिर बातिर किया, बड़ा अच्छा खाना-पिना बना के रखा, और जब वो खाने के लिए बैठा, दो-चार ग्रास खाया, तब ख्यालाया, बारह दिन साथ में राख ख्यालाया नहीं उसको देखो खाने के समय क्याला है तो वो पूस्ता है कि अच्छा महराज आपका गुरू कौन है तो बाद में ये काते बाई मैं तो गुरू बरू कुछ बनाया नहीं बस अरी दोहर जाके स्नान करके आता हूं उसी को मुक्ति के साधन समझाओं इतना कहते ही उसको अं पी लिया क्योंकि कोई-कोई सिद्धान तो में ऐसा होता है कि भाई निगुरे के घर पाने नहीं पीना माने योगियों में होता है तो उसमें वो सिद्धान था तो उसको बड़ा गुस्सा आ गया मेरा इतना दिन का किया करा ऐसा ब्रस्ट हो गया गुस्से में वो उठके चला गया, अब अमर्दे वो अच्छी आत्मा थी, हलाएक उनको जानकारी नहीं था, उसी को मुक्ति का साधन समझे थे, तो रात बर ओ दोस्त जो 10-12 दिन साथ रहे, और घर में खाना छोड़के चला जाए, तो दो हो इनके दिल पे क्या गुजरेगा, रात बर इनको नीद नहीं आई, बड़े विचार में पढ़ गया रहे, मैंने 22 साल तीरत यात्रा किया, गुरू के बेगर कोई कीमत ही नहीं, दिल में लग गया, रात बर नीद नहीं आई, वो विचारा खाना चोड़के चला गया, नराजो के, और बाद में नीद नहीं आई, तो इनके घर में इनके भाई के लड़के की, जो है की, जो लड़के का साधी अंगत देजी की लड़की से हुआ था, और वो सबेरे चार बज़े उठके गुरू करन साब का, माने की जब जी का पार्ट करती थी, चार बज़े उठके लड़की, रोज बढ़ते थी लेकिन ये सुनते नहीं उस दिन बड़े ख्याल से सुने, राद में नीद नहीं था, तो उसमें क्या है, गुरू महिमा नाम महिमा है, तो सुन करके बड़ा दिल खुस हुआ, जब उसने बंद किया, तब आप जाके पूशते हैं कि बेटी, एक किसकी बाणी है, बहुत से पूशते हैं, वो करती है ये बुरू नानिक जी का बाणी है, और इसी जगए पर आज हमारे पिता जी बैठे हुए, बस, हम कहते हैं, बस हमको लेके चल, कहते हैं, नहीं मेरे पिता का हुकम है, कि मैं जब तक बुलाओने तुँ आना ने, मैं जाओंगे तु गुसा करेंगे, कहते हैं, मैं तेरा सस लेखे हैं उसको अंदर तो लेखे तो अंदर लेके जाती है उस समें इनका उमर सतर साल का था तो आप जाके पेरों पे गिर पड़े बहुत रुए काते मेरा बहुत सारा उमर ऐसे ही बीद गया मुझे पहले यह ख़बर क्यों ना हुई मैंने तो 12-12 साल तीरो ते आत्रे में निकाल दिया उसी को मुक्ति का सादन समझा था तो अंगत देव जी हसके कहते हैं ने भाई हर जीव का समय होता है और जब तक समय नहीं आता है उस जीव के अपनी क्याबस की बात है कि वो संतों के सरण में चली जाए तो तुमारा अब स सचा पश्चा ताप हो चुका था और फिर वो लोट के घर पे नहीं आये देखो उन्होंने 12 साल सेवा किया पानी ढोने का और सुमरन करते हुए सेवा करते थी इसी तरह से उनकी रूप चड़ाई कर गई और अंत में देखो अंगत देव जी जाने के समय अमर देव जी को ह अपनी जगह पे बिठाके करने मतलब कि जब तक सद्गुरु ना मिले तब तक समझाती नहीं 22 साल तिरुत आत रिखे लेकिन सांती नहीं आई तो करते वही बात है वही आप कविर साथ करते हैं कि जीव की क्या हलत हो गई तो आप एक उदान देते हैं कि एक गड़रिया भ वो कुते के बच्चे के जैसा बड़ा सुंदर था सेर का बच्चा था लेकि गड़रियों को क्या पता है कोई जानुरे के बच्चा है वलकर उठा के लेके आया सेर बाहर गए थे और उठा के लेके आया तो वो भेन का बकरी का दूद पिला के उसको पाला तो बच्चा बाद में भी उसको यह पता नहीं कि मैं सेर हूँ, वो अपने आपको बेड़ी समझ बैठा है, क्योंको उसी का दूद पी के पला था, उसे में गुम रहा था, तो बाद में एक दिन वो गड़रिया भूला भटका फिर उसी जगह पे चला गया, तो जंगल का सेर में देखा कि बेड़ में सेर गुम रहा है, फिक क्या बात है, बड़े आश्चर की बात है, तो बाद में वो जंगल वाला सेर इस भेड़ में जो सेर था, बचपन से इसी में पला था, वो अपने आपको बेड़ के साथ खेलता था, बेड़ के साथ अपने आपको बेड़ी समझ बैठा तो ओ जंगल वाला सेर, इस सेर के पास आके उसको कांग में कहता, बाई तू कोन है, यह कहता है, और बाई तू बेड़ नहीं, तू शेर है, बोलता, ने ने, मैं बेड़ो, क्योंकि उसी का दूर्द पी के पला था, तो वदा बाई तू सेर है, कहता है, ने, मैं बेड़ा Done. तो दोनों जुकें तो देखता है उसका भी बराबर इसका भी गर्दन बाल सब बड़े-बड़े हैं और एक ही जैसा मूह है सब कोई देखके उसको आश्चर होता है कोई फरक नहीं बलता है अच्छा मैं गरजना करता हूं तो भी गरजना कर ओ जंगली सेर ने गरजना किया ये सेर ने भी गरजना किया दो सिंग की गरजना हो गई अब एक सिंग की गरजना हो गए तो जंगल जंगल हिल जाता है दो सिंग की गरजना हो गई बेड़ बेड़ी जा सब बागए पता नहीं किसे कहा कहा बागए जंगल खाली हो गया तो बाद में ओ सेर तब से सोतंतर ह जंगल का राजा बन गया, तब उसको पता लगा कि मैं सेर हूँ, मैं भेड़ने, तो कहते हैं यही हालत जीव की है, तो संत महात्मा आ करके कहते हैं कि अब यह जीव की क्या हालत हो गई है, यह मन रूपी गड़रिये के हाथ में पड़ गया, और वो इंद्री रूपी और इंद्री समझ बैठा है, मात्मा कहते हैं नहीं भई तू आत्मा है, परमात्मा का अंसा है, सतलोग सच्खन का रहने वाला है, बलता है नहीं मैं सरीरू, कहते हैं नहीं भई तू आत्मा है, सरीर तो कि रहे का मकान है, कहते हैं नहीं मैं सरीरू, तो इनको संत क्या करते ह सुम्रान और भजन का तरीका समझाते पर धाई गंटे बैठो जब हम उनका हुकम मानते हैं हमारी आत्मा दिरे दिरे सिम्ट के नो दरवाजे से दस्वे में आ जाती है और यहां आती है तो वो सब्द रुपी स्रोथ कहते हो बेरा है जहां जाके हम अपने रूप को देखते हैं यहां आते ही पहले आत्मा का रूप दिखाई देता है फिर गुरू प्रगट हो जाता है तब इसको भरोसा आ जाता है मैं तो आत्मा हूँ मैं सरीर नहीं सरीर तो खिराय का मकान है किसी को 77 साल के लिए मिला किसी को सो साल के लिए मिला यह तो गिराय का मकान में आत्मा हूँ तब जाकर सच्चाई का पता लग जाता है जब यह अपने आपको देख लेता है अपने रूप को आत्मा को देख ले आत्मा के बैठेक दुनाकों के बीच में है तिसी तरह से करते हैं कि यह आत्मा की यह हालत हो गई यह ओ सतलो सिक्षण की रहनेवाली है यहां काल और माया ने क्या किया तब शया करके जीव को ला के इस तन्मन के पिजरे में कैद कर दिया यह अपने आपको भी भुल गया अपने घरको भी भी भूल गया फिर आके काते हैं जब तक सद्गुरू ना मिले, संतों का सथसंग ना मिले, तब तक इन विचारों को समझ भी नहीं आती है। चाहे कितना बरस भी करमकान कर ले, तीरत यात्रा कर ले, करें को पूजा पाढ़ कर ले। जब तक कि संतों का सथ संग ना मिले सच्चाई की समझाती नहीं तो वही आविसारा देते हैं जी करते कलो ला राहते अजियन संग आपन मर मुखुन हो नहीं जाना तो वही कबिर शायब करते हैं उस सिंग की क्या हालत हो गई है वो अपने आपको भेंड के साथ में दूद पी के पला था अपने आपको भेंड ही समझ लिया उसी के साथ खेलता था उसी के साथ रहता था अपने आपको भेंड ही समझ लिया तो वही करते हैं वहाँ एक जंगल का शेर आया ताही देख बहुते रिश्याना मेरे तेरे में क्या परक है जब इसने देखा तो इसका ब्रहम दूर हुआ कहते हैं ऐसे ही संत महत्मा हमें समझाते हैं सहसंग के जरीए हमारी समझ में आता है पिर वो बजन सुमरन देते हैं नाम सुमरन और ध्यान देते हैं और यह जब बजन समरन का है कि 9 से 10 में अजाता तो इसको अपना रूब दिखाई देता है तब जाके समझ आ जाती, मैं तो आत्मा हूँ, आत्मा अलग है, सरीर अलग है माने आत्मा जब तक सरीर में है, तब तक फृप्राणा आत्मा से पंजप्राण काम करते है और पंच प्राण से ये सरीर चलता है लेकिन जब आत्मा निकल जाती है पंच प्राण भी रुख जाते हैं सरीर भी मट्टी का धेर बन जाता है तो गते वही ये आत्मा के जरिये ही चलती है आत्मा परमात्मा का अंसा है और ये सरीर पांस सत्तों का पुतला है मट्टी का सरीर है जब समझा करके संत महात्मा बजन सुमरं कराके अंदर लेके आते हैं जब अपने आपको हम देख लेते हैं हमें भरोसा हो जाता है और हमारा प्रेम प्यार दुनिया से हटके सद्गुरू की चड़नों से जुड़ जाता है उस समय उस स्टेश से हम जब दुनिया को देखते हैं तो दुनिया क्या नजर आती है कच्ड़े के डबा देखो जब मीरा भाई अंदर गई उनको सद्गुरू प्रिगट हो गए आत्मा का दर्सन हुआ सद्गुरू रहिदास प्रिगट हो गए मीरा मस्तानी दिवानी बन गई मीरा ने अपने जबान से ही कहा पायो जी मैंने नाम रतन धन पायो मानी किसने दिया सद्गुरू ने दिया और मुझे अपना लिया मेरे अंदर वो चीज सद्गुरू ने अमुल चीज दिया जिसकी कोई कीमत ने बाई जो नाम है उसकी कोई कीमत ने नाम जिसको पाकर के जीव जो है एक अग्यानी जीव भी ज्यानी बन जाता है एक नर नाराइन बन जाता है उन नाम बड़ी उन्ची चीज है वो पारस के समान है जी पकर के भेद तुरत समझाया आपन दसा देख सम देख मुस्य काना तो वही कहते हैं जब उस सेर ने जा करके अपना रूप बताया पानी के अंदर देख करके तब उस सेर हसा बलता है मैं भी सेर हूँ मैं भेड ने तब उसको अपने आपका ग्यान हो गया करते हैं ऐसे ही इन आत्माओं का ब्रहम कब तक दूर नहीं होता है जब तक यह सुमरन बजन करके नौ से दस्वे में नहीं आ जाता है आत्मे का दर्स नहीं होता है गुरू और सब्ध प्रगट नहीं हो जाता है तब तक इनका संका समाधान नहीं होता है जब तक इनकी तीसरी आँख खुलने जाती है नाम प्रगट नहीं होता है। इसलिए महातमाह करते हूं। वहाँ देखकर के ही नहीं अपने आप का ज्यान होता है। मैं आत्मा हूं। सरीर नहीं और इनका सारा सरीरеш से प्रहिएन प्यार हटके सदॉक्षैनों से जुड़ जाता है तो सच्छा प्रहिएन प्यार सद सब्भू की चण्षैनों से प्रगठ होता है। लेकिन जरा तक हम देखेंगे नहीं नहीं किसस्तीका मालिक है लई हमें गूरु के जोती और सब्द प्रिगट हो जाएगा करते हैं जब नाम प्रिगट हो जाएगा सब्द को ही नाम करते हैं जब नाम प्रिगट हो जाएगा आपका एक जनम नहीं करोणों जनमों के पाप दग दो जाएंगे या आत्मा निर्मल और पवित्र हो जाएगा इसके सच्चाई का स सारा ज्यान हो जाता अंदर में आके तो वही आप इस सारा देते हैं तो इसका सारा ब्रह्म दूर हो जाता है जैसे कुरंग विच्छ बसत वासना खोजत मूड फिरत चगाना फिर और भी उदान देते हैं कि जीव की क्या हलत हो गई कहते हैं भाई जिस तरह से हिरन के नाव में कस्तुरी रहती है रहती है कस्तुरी हिरन के नाव में वहां से उसको सुगंद आती है लेकिन ओ विचारा सोचता है कहीं जंगल से कहीं घास में से सुगंद आ रही वोलके भागता है दोड़ता है कहीं भी जावे सुगंद उसके न आभिस्तान से आ रहे तो गहते भाई ऐसे ही सब कुछ परमात्मा ने हमारे अंदर रखी है अपने आपको भी हमारे अंदर रखके बैठा है परमात्मा हमारे अंदर आया हम उसको दूड़ने के लिए बार जाते हैं कोई कासी को जाता है को यह हरीद्वार को जाता है और कोई करते हैं कि 68 तीरत धाम करके आ जाता है मात मैं करते हैं तो तुम्हारे पास ही बैठा है बगल में बच्चा सहर में डिड्डोरा करते हैं बच्चा बगल में महाराद कहानी बताते हैं देख माई मेला देखने के लिए गई बगल में बच्चा बांध के रखा था वो मेला रहे वी तो ऐसा परमात्मा हमारे अंदर हमारे साथ रहके हम जो है उसको ढूलने के लिए कहीं जिंगल में जाते पहाड़ों में बैटतेें और वहास राते हैं क्या-क्या नहीं करते, तो गदे बाई ओ, पास में ही है। जैसे कि हिरन के नावि में कस्तोरी है और हिरन सारा जंगल ढोड़ता है। लेकिन लस्त हो के ठक जाता है, मिलता तो कुछ ने। क्योंकि वो तो नावि में है, उसको पता नहीं है, तो गदे यही हालत है एक जीव बिचारा वो मालिक अपने अंदर बैठा है पास से पास है लेकिन जब तक कि सद्गुरू संत ना मिले और उसका भेद ना बतावें भजन समरन करके हम अंदर ना आ जावें सब्द प्रिगट ना होएं परमात्मा का मर्म पता नहीं चलता है सच्चाई का जो भेद हमें कुछ खबर नहीं हो पाती है तो वही आप पहले कबिर साब ने बाणी में कहा कि बिन सद्गुरू नर फिरत भुलाना करते हैं वही बेगर सद्गुरू संतों के समागम के जीव विचारा दुलिया में भूल बरम में बटकते जाता है बटकता है और जो कुछ भी करता है उसको सच्चा ही समझ के करता है कोई भी करता है वो सच्चा समझ के करता है लेकिन फाइदा कुछ मिलता है कर उस वास मन में देखे ये सुगन्धी धोका नहीं बासाना हflow में बैटके ध्यान कर रहा था। कहलाकि वो संसकारी आत्मा ती। संसकारी आत्मा दुनिया की कोई कोनी में हो संतों जरूर उसे जागरत करते है... तो इसलिए उसमें सावंसिंग् जी थे सावंसिंग महाराजी उस योगी को उस गुफा में जाके दरसन दिया जब वो बजन बैठा था तो उसको अंदर में दरसन देके और कहते है योगी अगर तु मुक्ती चाहता है तो ब्यास को आ जा तो योगी कहता है कि महराज मैं तो तवेस्या करकर के मेरे पैर सुग गए तीस साल हो गए तो प्राणे हम बैठा था भी चाहता मेरे पैर हाथ तो सुग गए लेकिन मैं जरूर आओंगा और महराज ने उसको अपना दाइना पैर उठा के अपना पैर बता दिया तो उनके पैर में पदमरेक था जो कृष्ण को था वो सांसिक मराजी के दाइने पैर में था पदमरेक उन्होंने बता दिया कि ये पैचान है योगी ने देख लिया और वहां से वो बिचारा उठा और उठते बैठते उठते बैठते क्योंकि तबेस्या करकर कि उसका सरीर सुग गया था पैर पुरा सुग गये थे और इस तरह से च्छह महिने में वो बियास पहुचा बिचा क्योंकि उसमें गोई ट्रेन नहीं बस नहीं बहुत मुस्किल नहीं थी और उचल भी नहीं सकता इतना कमजोर हो गया च्छह महिने बिचर आया और आया तो महराजी ससंग कर रहे थे रात का साम का संसंग चल रहा था देखा खुस हो गया कि ए मुर्ती आके हमें दरसंग लिया था भरुसा तो हो गया फिर ससंग खतम होने के बाद में पैर पदमरेक देखने के लिए रेखा देखने के लिए कोसित के लिए महराजी के पास गया तो सिवा तर हटा दिया क्योंकि महराज पैर पकड़ने नहीं देते थे उसमें उतनी भीड़ बार नहीं थी तो महराज हसके कहते है भाई इसको हमारे कमरे में लेके आओ योगी को तो बाद में उसको कमरे में लेके गए वहाँ पे बादचित हुई और बाद में योगी नमसकार करने को आता है तो पैर देखना चाहता है तो माराज पैर उठाते नहीं तो ओ कहता है माराज इतना दूर बुला के लाके आप क्यों चिपाते हैं आपने तो वहाँ दिखाया आप यहां क्यों चिपाते हैं तो माराज हसके अपना पैर दिखाया जब देखा उसको तसलिया गई जो वहाँ देखा था वही यहां पे है तो उसको पुरा तसलिया गई तो बाद में तीन दिन तक ससंग सुना फिर चौते दिन महराज ने उनको नामदान दिया तो आप 15 दिन तक आस्रम में था बाद में महराज ने का आप जाओ उसी गुफाम बैट के बजन करो चाहे गुफाम बैट चाहे कहीं बैट आप तुम्हें सचा रास्था में लिए जाओ इस तरह सुर्व सब्दिका ब्यास करो तब वो फिर योगी उसी जगे पे जाके है फिर भजन सुमरण से जुड़ गया तो कहने का बटलब की जो रास्ता सुर्व सब्दिका है ये पुरातन है जब से दुनिया बनी है तब से रास्ता परमात्मा ने हम सब के अंदर रखके बेजा है जितनी पुरानी दुनिया है उतना पुराना ये संतमानी रास्ता है ये एक उदर्ती कानून है परमात्मा का बनाया हुआ रास्ता है परमात्मा ने रास्ता सब के अंदर रखे बेजा है और उसी रास्ते से क्योंकि वो परमात्मा ने जो ताकत दुनिया माने भेजा है अपनी ताकत वो सब्द के जरिये ही नीचे आई और उसे सब्द के रूप में ही आया और उसे सब्द ने अंडपिन ब्रहमांड बनाया जैसे गुरु नानिक ने भी सारा दिया है सब्दे धर्ती, सब्दे अकास सब्दे सब्द भया परकास सगले सिर्ष्ट सब्द के पीछे नानिक सब्द घटे घटा अचे कि यदि मैं वही सब्द है जो सब्द उस परमात्मा से नीचे उत्रा उसी सब्द ने अंडपिन ब्रहमांड बनाया वही सब्द ने 84 लाख जीवा जून की रख्षनां किया वही सब्द गटगट में विराजमान है करते उसी सब्द को प्रगट करने करा वो कहां से सत्व सक्खन से आके यहां टिका हुआ है तो उसी सब्द के जरिये संत महत्मा जाके अपने घर में समाए और वो उसी सब्द का रास्ता हमें बताते है तो काते हैं ये पुरातन है ये उतना ही पुराना है जितना पुराना ये दुनिया है ये कोई महत्मा का बनाय हुआ रास्ता नहीं ये परमात्मा का बनाय हुआ रास्ता है तो इसलिए महात्मा हमें वही रास्ता बताते हैं क्योंकि संत महात्मा उसी रास्ते से जाकर कि उस परमात्मा से मिले होते हैं और वही रास्था वो बताते हैं कि भाई ए रास्ता भी तुम्हारे अंदर है परमात्मा भी तुम्हारे अंदर है इस तरह से धाई तीन गंटे की बैठक बनाओ तुम्हारी रूसमेट के अंदर आ जाएगी सच्चा ही आप अपने अंदर देख सकते हो बाहर तो सब ब्रमी अरद वरद विचे लगन लगी है छाकर रूप नहीं जाते बाखाना तो गरते हैं भाई आके जब आपकी रूप समेट के दसने दरौजे में आई जाती है आपको अपने आत्मा का रूप दिखाई देता है उसमें बड़ी खुसी हो जाती है अरे मैं तो आत्मा हूं मैं सरीर नहीं मैं अभी तक अपने आपको सरीरी समझके बैठा था मैं आत्मा हूं इसको बड़ी खुसी हो जाती है यह अपना रूप देखके मंगन हो जाता है जिस तरह से सेर ने पानी में अपना रूप देखके खुस हो गया मैं तो सेर हू, मैं बेड़ नहीं, मैं अपने आपको बेड़ी समझाता है वैसे ये आत्मा को भी अंदर आके दस्वे दरौजे में जब अपने आपको देख लेता है, पहचान लेता है इसकी सारा संग का दूर हो जाती है और वहाँ पे उसको एक आत्म ग्यान करते हैं, जिसको विवेग ग्यान करते हैं जो विवेग ग्यान करते हैं कि अश्टा बक्र महामुली ने राज़ जनक को दिया था वो सच्चा आत्म ग्यान नहीं था वो दस्वे दरौजे में आके आत्मा का दर्वसन होता है विभीक ग्यान होतا है कि मैं आत्मा हूँ मैं सरीर ने बस विभीक ग्यान होता है लेकिन सच्चा आत्मे ग्यान तो पारब्रम्न में होता है उसन्तों के गिरपा से लेकिन जो अष्टवक्र महामनी ने राजा जनभ को दिया था वो तो दसमें दरवाजे का, सातमें चक्कर का था, आत्मा का दरसन कराया था, आत्मा के उपर आवरण होता है वहाँ भी, सुक्षम सरीर का आवरण है वहाँ पे, लेकिन पारब्रम में जाके जब मानसर वर रस्नान करके, अमरिस वर रस्नान करके आत्मा निर्मल हो जाती है, स्थूल सुक्षम कारण तिनों सरीर के परदे हड़ जाते है आत्मा नंगी हो जाती है तब सच्चा आत्मे ग्यान होता है पारब्रह में और वो संतों की किरपा से होता है और वही नकल रामदास स्वामी जी ने अमरिसर में बनाया है सुन देवाले ये अंदर की नकल है पारब्रह में जब रामदास जी ने उस अमरिसर को बनाने के लिए में जो की जो काम करने वाले लोग हैं उनको प्लानिंग बना के दिया उनकी समझ में ने आवे हैं तो बाद में बहुत बताए लेकिन वो भूल जाते थे उनको समझ में ने आवे कैसे बनाने तो फिर उसको नामदान दिया रामदास जी ने उनको नामदान दिया मिस्टरी को और उसको अंदर लेके गए पारब्रह में और वो बताया जब उसने अंदर देख लिया तो फिर बूलने के जरूरत नहीं पिर उसने वो बनाए तो उसका फाउंडेशन रामदा स्वामी ने रखा उसको पूरा अरजुन देव जी ने किया वो अरजुन देव जी के समय में और उसकी जो बुनादी है मियामीर मुसल्मान फकिर थे वो उनको बड़िजद देते थे तो वो उनके द्वारा रखा था जिस समय अरजुन देव जी को तस्रीए दे रहे थे माने आके अंगार तबते हुए लाल तबे बिठा के उपर से जलता हुआ रेट डाल रहे थे माने ये कर रहे थे इतना तक्लीब दे रहे थे उस समय उसको पता लगा वो भग भग क्या है और आकर के वो मुसल्मान फकिर कहता है माराज आपको इतना तक्लीब दिया जा रहा है आप चुपचाब बैठे हैं अगर आप इसारा दे दो मैं सारे दिल्ली को तबा कर देता हूं क्योंकि वो अच्छा पहुंचावा मात मत तो अर्जुन देवजी हसके करते हैं ये काम तो मैं भी कर सकता तो देखो उपर जब उपर देखते हैं तो सारे ब्रह्मा भिष्टू मैसवर 33 करोड़ देवी देवता सब हाथ जोड़े खड़े हैं कि महराज को छोकुम करो आपके साथ इतना न्याय हो रहा है आप चुपचाब बैठे हो को छोकुम करो ये करते हैं नहीं करते देखो ओ लोग चुप हैं मैं भी चुप हूं तो गधे बहुए कंत मैं भी कर सकता था लेकिन मालिक का बहुए मालिक तेरा मणा मिठा लागे परमात्मा जो तुक करता अच्छाए करता दो संतों में कितनी बड़ी देंता नमर ताथ मारे सरी छोड़ दी लेकिन उनने कभी किसी को सराप नहीं दी तो गते भाई कि इसे तरह से एक बार जब मुहम्मद साहब और उनके एक सीसे थे अली अली पेगंबर तो दोनों मिलके जा रहे थे तो ऐसे घुमने के लिए निकले थे साम का समय था जा रहे थे तो दो आदमी एक जगा बैठे थे कुछ काम कर रहे थे खेत में तो इनको अकेला देखकर करके वो कुछ गाली देने लगे वो हिंदू थे तो गाली देने लगे तो अली को गुसा आया और थोड़ा टाइम मुहमद साहब भी खड़े होके उधरी और अली अली साहब थोड़ा टाइम चुप रहे बाद में सिसान ने हुआ यह भी गाली गलोज चल कर दिया यह वो एक बोले थे यह भी दो जबाब देवे ऐसा आपस में गुसा और गाली गलोज होने लग गया हिंदू उन दोनों में इन में तो जब यह सुना सुनते सुनते उनको बुरा लगा मुहमद साहब को ओ हाँ से अटके अपना रास्ता लिया चलते जा रहे हैं और यह इदर लड़ाई जगड़ें पड़े हुए हैं इन्हों ने पीछे देखा नहीं महरास तो चले जा रहे हैं और एक फ़लाग दूर निकल गए तो बाद में उन लोगों ने देखा किया भी है खेला है चलो इसको पकड़के मारो वो पीछे भागे तो जब अली पीछे मुण के देखते हैं यहां पेगंबर साह भाई ने तो बड़े वहां से बेताहस भागे भागे गए और वहां जाके करते हैं महराज आप ऐसे सब मुईरे को आखिला छोड़के आ गए तो हसके करते हैं मुहमद साहब कि भाई देखो जब तक तुम चुप थे तब तक हम दोनों की रक्षा के लिए देखता लोग आके ऊपर खड़े हो रहे थे एक एक करके आ रहे थे सब खड़े हो रहे थे जमा हो रहे थे हम लोग की रक्षा के लिए लेकिन जब तुम बोलना चालो कि या तो बो लोग एक एक करके चले गए जब वो चले गए तो मैं करा कि क्या फायदा मैं भी चला आया तो कहते हैं भाई इस तरह से तो कहते हैं इस तरह से संतों महात्माव में सांती होती है और ओ मालिक की मोज में रहते हैं क्योंकि उनके अदर परमात्मा प्रिगट होता है वह उने परमात्मा ही नजराता है जो उनको तकलीब देता है, उसमें वही परमात्मा बैठा हुआ अब किसको सराब दे और ने किसको आजरवाद दे क्योंकि सब गट मेरे साइऑं सुनी सेजना को है कहते हैं जब अपने अंदर परमात्मा प्रगट हो गया तो सो में परमात्मा ने जराता है तो जो उनको तकलीब दे रहा है उसमें वही परमात्मा बैठा है तो इसलिए तो अरजुन देव ने कहा मालिक तेरा भाणा मिठा लागी परमात्मा जो तो करता मुझे अच्छा लगता है और उन्हों ने ऐसा ही अपनी चोला छोड़ गए तो करते हैं वह इसी तरह से वही आप इसारा देते हैं कि इस तरह महात्मा महात्मा हमें इही इसारा देते हैं कि वही परमात्मा भी अपने अंदर है रास्ता भी अपने अंदर है लेकिन जब तक कि कामिल मुर्सित पुरा गुरू ना मिले और वो हमें रास्ता ना बतावे और हम भी बजन सुमरन करके नौ से दस्वें में नहीं आ जाएं सच्चा ही का पता नहीं लगता काहे कभीर सुना भाई साधा बुलटे आप में आप समाना तो वही आप इसारा देते हैं भाई और कुछ नहीं है अपने आप में आप जाके समाना है भाई आत्मा भी बुंद है परमात्मा भी समुद्र है वो भी पानी है आत्मा भी पानी है जब ये बुंद जाके समुद्र से मिल जाती है तो दोनों एक हो जाते हैं तो जब आत्मा सतलो सच्खन पहुंसती है उस अपने परमपिता परमात्मा का दर्सन करके बड़ी खुस हो जाती है और ये जाके उस का करते हैं कि दर्सन करते ही इसमें अपना सोलह सुरी का प्रकास चमकने लग जाता है पारबरम में जाके 12 सुरी का प्रकास होता है लेकिन 17 सुरी का प्रकास चमकने लगता है आत्मा परमात्मा बन जाती है जैसे परमात्मा सरुभ्यापी है ऐसे ये भी सरुभ्यापी बन जाते है तीसलिए आप कहते हैं कि भाई अपने आप में ही जाके समाना है वहां और कोई दूसरा नहीं तेसलिए करते हैं आत्मा ही परमात्मा है आत्मा ही सब कुछ है महात्मा ही सारा देते हैं लेकिन हमारी समझ नहीं आता है हम तो इसको अलग है और इसको अलग समझते हैं लेकिन जब करते हैं हम समझ केरके नौ से दस्वे में आ जाते हैं हमारे तीसरी आँख खुल जाती है सब्द और गुरु प्रिगट हो जाता है तब जाके हमारा संका समाधान होता है जब तक कि नाम प्रिगट ने होता है सब्द प्रिगट ने होता है तब तक संका समाधान में होता है कि भाई हम कौन है और ओगुरू कौन होता है जे बिन सत्य गुरु नर्य भर्म भूलाना बिन सत्य गुरु नर्य भर्म भूलाना सत्य गुरु सब्द का मर्म ना जाना बूली परा संसारा तो वही आप कहते हैं बिगर सत्य गुरु के दुनि माने जिव नर्य भूला घूंगता है क्योंकि वो सब्द का भेद जो है इसे पता नहीं चलता है उस सब्द भी हमारे अंदर है आत्मा भी हमारे अंदर है मन भी हमारे अंदर है संथ हमें उस सुर्थ सब्द से जोडते हैं हमारी आत्मा को सब्द से जोडते हैं सब्द को प्रिगर करने का साधन और तरीका समझाते हैं करते हैं जब ते कि संत ना मिलें सब्दी की परक हमें नहीं हो पाती है सत्य गुर्व सब्दी का मर मुना जाना भूली पराजन सारा बिना आम जम धर धर खे को न चुड़ा वना हारा तो वह आप इसारा देते हैं कि भाई बेगर नाम के यम छोड़ते नहीं क्योंकि अन्त समय में हमारे अपने ही अंदर एक ताकत है जिसको गुप्त चित करते हैं चितर गुप्त करते हैं हम जो जो भी कुछ करते जा रहे हैं वो अंदर लिखते जा रहे हैं जब यह आत्मा चोला छोड़के जाने लगती है तो चितर गुप्त ले जाके लेखा धर्मराज के सामने हजिर कर देते हैं भाई जो ए जिव आ रहा है उसने ऐसा ऐसा करम किया तो वहां क्या होता है जज्जमेंट में होता है उसके किये कराय कर्मों के नुसार वहां पे फैसला होता है अगर पाप जादा है तो नरकों में ठकेल दिया जाता है सजा बुगत ने पड़ती है अगर कुछ पाप कम है तो चौरासी के जामे में डेकल दिया जाता है जीव जाके पेड़ पोदों के सरीर में गिर जाता है बेड़ बकरे कीड़े मकोडे के सरीर में गिर जाता है इस तरह चौरासी में बढ़क जाता है करते हैं कि इस तरह भाई जो ऐसा होता है भूल और ब्रह्म में पढ़के आत्मा ने मन का साथ पकड़ लिया है मन इंद्रियों का गुलाम बना बैठा है इस तरह से कर्म करके जिव मलिन हो जाता है तो वही आप इसारा देते हैं कि जब तक सद्गुरू ना मिले और सब्द से हमारी आत्मा को जोड़ ना दे और वह सब्द हमारे दे प्रिगट ना हो सचाई का पता नहीं चलता है क्योंकि सब कुछ बनाने वाला वह सब्द है सारे स्रिष्टी का आधार वह सब्द ही है अगर सब्द प्रेग्ट हो जाए तो सब कुछ जानकारी हो जाती है एक जनम नहें करोणए जनम हो के पाफ दगत हो जाते हैं सब्द को यह संत नाम कहते हैं और जो संतों का वास्टविक रूप है उचसब्द ही क्योंकि वो सब्द नहीं सरीफ दारण करके दुनिया में आता है क्यों आता है अपने भूली हुए आत्मा को जागरत करने के लिए अपने घर ले जाने के लिए तो वो आकरके अपना भेद आप ही बताता है तो इसलिए करते हैं वो सब्द का भेद जब तक हमारे समझ में नह तो ही कहते हैं उस नाम के बिगर इस जीव को इस काल के जाल से छोड़ाने वाला कोई नहीं तो कहते हैं अगर भागदे से कहें सद्गुरु मिल जाएं पामिल मुर्शिद मिल जाएं वो हमारी आत्मा को सबस से जोड़ दें कहते हैं कि तब जाके इसका छुटका रहा होता है किनके वो सब्द ही इसको अंतसमे में रक्षा करता है अगर गुरु आज नाम द दर्शन देता है और हमारी आत्मा को दर्शन दे के ऊपर के मंडलों में लेके जाता है तीसलिए इसारा देते हैं कि भाई जब नाम के बिगर जीव की रक्षा करने वाला कोई दाकत नहीं तेसलिए ते करते हैं नाम के धारे खंड प्रहमांड नाम के धारे तुरिया पताल करते हैं सब नाम के आधार पे है सारी रचना नाम से ही हुई है और उन नाम हमारे घट में दस्वें दरवाजे में धुनकार दे रहा है संत उसी नाम से जोड़ देते हैं और नाम प्रिगठ हो गया तो हमें एटमेटिक सारी जानकारी हो जाती है सेकड़ो जनम की ख़बर भी हो जाती है धर्म राय जब पकर मंगे है पर है मारी घनेरा सुतनारी को मोहत्यागी के चीन सबद हमारा तो वही कबिरशा भी सारा देते हैं बाई जिस चीज में हम भूले हुए हैं दुनिया और दुनिया के सामाने में कहते हैं अंत समय में ये चीज़ें हमारा साथ छोड़ देती हैं और वह हमें अंदर में डंड़ और सिक्षा मिलता है बाई अगर कामिल मुर्सिद और नाम ना मिले तो जीव की बड़ी दुर्गती होती है किए चारोण जॅनों का पुन्न होई तो उसको मानो शरीर मिलता है और उस परभु परमारत में की क्रिपा होई तो जाकर संद मिलते हैं तो जिसको सद्गुरु मिलिया उनका लेखानी बढ़ा, जिनको सद्गुरु मिल गए, उनका काम तो बन गए उनकी ओ नाम और सद्गुरु उसकी तो रक्षा कर लेते हैं और जिन जिवों को कोई नाम नहीं, सद्गुरु नहीं उन विशारों की क्या हालत होगे तो ही आप इसारा देते हैं कि वे विचारों को 84 के जिल खाने में बटिकना पड़ता है जो आज संबंद है उकल नहीं रहते हैं जिस सरीर में भी आत्म जाके समा जाती है कर्मा मसार जो सरीर मिलते हैं वहाँ पर उसी तरह के हमारे यार दोस्त और मित्र और बाल बच्चे होते हैं बनी यात्में वहाँ पर नहीं मिलती है इनका समन तो इसी सरीर में है और आगे कोई औरी मिलेगा ये कर्मो का लिंदेन का हिसाब किताब है देखो महराज जी अपने जबान से करते था जायव सिंह महराज जी कि उनके पास एक काला कुटा था और जैसे कि हमारे राजस्तान पंजाब और यूपी में दरवाजों पे खाटे पड़ी होते हैं खटिया पड़ी होते हैं हमारे दच्छिन प्रांत में तो नहीं है लोग नीचे ही बैठते हैं चटाइब बैठते हैं वहां खाट खरीवाज को है तो नीचे ही लोग सोते हैं नीचे बैठते हैं तो वहां क्योंकि हमारे उत्तर प्रदेश और यह उत्तरी भाग में सब पानी की जमीने है चारो तरफ पानी और जमीन फसल होती है ना और हमारे यूपी में इदर उदर खड़े होते हैं गाम के चारो तरफ वही मट्टी लाकी घर बनाए होते हैं तो उसमें साप बिच्छु जादा होते हैं और उस कारण से खाट के उपर सोते हैं और वो दच् अपना बिच्छू इसका कोई डर ने रहता तो नीचे आराम से बढ़े रहते चटाई तो एक काला कुट्टा था महाराजी की गर में वो आट दस खाट पड़ी रहती थी दरवाजे पे लेकिन वो उसी खाट के उपर जाके बैठता था अगर उसको मारो भाग के जाता था फि इनके माता पिता बाबा बिसंदास को बहुत मांते थे पहले से उनके घर में आते थे तो वो अच्छे महात्मा थे बाबा बिसंदास जी राजगराने वाले थे अच्छे कुटम परिवार में पैदा हुए थे और उनने इंगलेंड में जाके पिएशडी भी किया था उस सम अपना जो गुरु नानक का जो उनके लड़कों ने स्री चनलच्मी चन्दें रास्ता निकाला था उसमें अमुलक दास के वसी से थे उदासी मत देखो गुरु नानक के घर में पैदा हुए थे स्री चनलच्मी चन्द हलाए गुरु नाने के संत महात मसत पुरुस्त है लेकिन उन्होंने उनका बात नहीं माना हमेशा उनसे गुरु देखिया तो कहते हैं कि काल जब कबिर साथ आ रहे थे इस दुनिया में जीव चिताने के लिए तो काल रास्ते में आके खड़ा हो गया कहते हैं आप कहां जा रहे हैं कहते हैं कि मालिक ने बेजा हैं जीव दार करने के लिए कहते हैं ये तो बहुत बुरा चीज़ है तुम आके हमारा देस बिगाडने के लिए आ रहे हो बहुत दोनों में लड़ाई जगड़ा होता है और फिर बाद में कबिर उसको मारने के ले जाते है तो बलता ठीक है तुम जाओ लेकिन तुम यह सोच लो तुम एक कबिर बनके जाते हैं बारा कबिर बनके जाके और जियोग चिता के चले आओगे बाद में बारा कबिर बनके लोंग ब्रह में डालूँगा तो ऐसे ही हो गय कबिर तो एक ही आए, सच्चे कबिर तो एक ही थे लेकिन बाद में बारा कबिर बन गए वो खाल के, खाल ने अपने ताकत बेज दिया रिदी सिध्य वाले और वो पिला कपड़ा रुदरा अच्छा और ऐसे वैसे माला भीला भी रखने लग गए और ऐसे करने लग गए लोगो को करम काणी में बांदिया रिदी सिद्धी बता के आकर शिद कर दिया तो वो कभीर साब तो एक आके संतुमत का सतनाम का बेदब बता के गए और यहा की गुर्ट कर दिया सब को ब्रह में डाल दिया इसलिए तो बड़ा हालत खराब है आज दे कभिर साप के हम बनारस में कसे कफिल चोरा में क्योंकि हम बहुत दिन के बाद में अधर एक करनाटा का वाले लोग को लेके गए थे अपने अंधरा मुदीगल वाले लोग दस बारबस लोग तो लोग बäre विद्ग असरुम देखें कि बर दस बाररो सापका तो táma हम भी पहले कभी गए नहीं थे जब वहां गए उसे समय घंटा बजा था नारवजी खाने का तो हम लोग अंदर गए तो महंत जी बैठे हुए थे सामने कुर्सी पे तो करते हैं भाई रुख जाओ अभी दस पंदर में बाद में खाना अभी मत बैठो लंगर मत बैठो बलके लंगर बारी तो हम लोग जब तक थे थे तो हम लोग बैठा भी नहीं हो लोग खाने के लिए तो हमको बलाकी पूस्टा आए कैब बाई क्या हम लोग ने देखने के लिए कभिर साथ जी का अस्रम है हम लोग भी आंद्रा प्रदेश से करनाट का से आई हुएं बोले जाओ उधर मंदिर है जाओ देख किया हो हम लोग मंदिर में गए उधर संग मरमर की बड़ी भारी मुर्ती छेपिट की थी कविर साथ की सफेद पत्तर का बना की खड़ा कर दिया सकता आप देखो उनको माला भी रोद किया और बाहर से हटा के अंदर में ले जाने की नाम से जोडने की कोसिस किया उनको ऐसा बार मुख बना दिया तो गते ऐसे ही जहां जहां संत पैदा हुए वहां पर काल्प्णा ने अपनी ताकत भेजा तो स्रीचनलचमी चंद के रूप में वही आया अभी जया, आपने हम दोनों को तो प्रानी को तार दिया और पदी बतनी को तो नाम दे दिया, अभ उस नारायन बढ़े लड़के का भी उद्धार करो, तो ओ नाराण क्या करता था, ऊथ मिरंजन का उतार था, ओ जब भी कबिर साप के सामनी आवे तो उनके सरफ पीठ कर के खड तो कभी तुम्हेरा बात नहीं मानेगा तुमने अगर उसके प्रतिम मौ रखा तो तुमने रख में जाओगे। सिधा बोल दिया तब जाके उन्होंने उसका ख्याल छोड़ दिया और बाद में कभिर साहब के जो है कि आशिरवास से एक और लड़का पैदा हुआ जो चूडा मणी छोटा लड़का चूडा मणी ओ पैदा हुआ तब उसने जो है को पिता का कहना माना तो बाद में उसी धन धरमदास जी चुणा मनी कोई गादी बिठा की गए नारेन को नहीं दिया और बाद में उससे 24 गादी चली बनारस में लेकिन नारेन ने पूरा विरुदी किया हलक से जो है कि संतमत के पूरा विरुद्ध में उसने रास्ता निकार तो ऐसी हमेशा ऐसा होता है जहां संत आते हैं वहां काल की भी कुछ काल सिद्धांत के भी महात्मा बेशता है काल भी अपने तागत बेशता है और वो इनसे बिरुद्ध में रिधी सिद्धी बता के लोगों को आकर सिद्ध करते हैं संत तो रिधी सिद्धी नहीं बताते हैं और ये दुनिया का सामान देते हैं कुछ भी लोगों को आकर सित करती है कदी बिंगे कुछ नहीं परवाने खाओ पीओ लुटनीक कुछ का सामान देता है, लोगं का करसित करता है, अभी अंदे को क्या चाहिए, आग चाहिए, लोगं को दुनिया का सामान चाहिए, मुगती मांगने वाला कोण है, संत तो बहुत सागर से निकालने के लिए आते हैं, और वो इसमें बानने के लिए आते हैं, खाल के जो महत्मा आते हैं वो दुनिया का सामान दे करके और हमें इस तरह का करम करा के उसमें दान निकले आते हैं निकाल निकले ने आते हैं लेकिन जीव को समझ का है तिसलिए कहते हैं बिगर संतों को जीव को समझ आवे तो आवे पैसे आवे जब ते कि संत ना मिले सब्द प्रगट ना हो सच्चाई की पता ही नहीं चलता है तो वही कबिर शार जी कहते हैं इसलिए इस सारा मुमता और प्रेम प्यार हटा के सद्गुरु की चर्णों से जोड़ो नाम से जोड़ो जब आप बजन सुमरन करके अंदर आओगे पहले अनहद सब्द प्रिगट होगा अनहद जो है सार सब्द से कनेक्शन देगा सार सब्द सब्द से कनेक्शन देगा सार सब्द पारब्रम का सब्द है और संत उसी सब्द से हमारी आत्मा को जोडते हैं और हमारा निरत रुपी डूर जो है वो पारब्रम में बांदेते हैं काल उसको सद्दल कमल में बांदा होता है पहले यह आत्मा मर के वहीं पे जाती है तो ओ संत नामदान के दिन क्या करते है उस निरत रुपी जो रसी है आत्मा का उसको वहां से निकाल करके पारब्र में बांदेते हैं तो इसका सारसब्द से नाता बढ़ जाता है तो सारसब्द के इसलिए तो कभिर साब ने कहा है जाप मरे अजपा मरे अनहद भी मर जाए सारसब्द चिन्ने मिना फिर फिर बटका खाए कहते हैं जबते के सारसब्द प्रगट में होता है मुक्ति का सिद्धानती नहीं होता है तो संद सारसब्द से ही पहते हैं और उसके आगे सतलो सखन में सत सब्द है सब्द चार हैं तो इसलिए पहले दस्विद नाद है नीचे और सहदल कमल में अनाद नाद है और पारब्रम में सार सब्द है और सत्लो सखण में सत्थ सब्द है तो इस तरह से सब्द भी ऐसे आए तो इसलिए संथ हमें सार सब्द से ही जोडते है और उसे सब्द को प्रिगर्ट करने का सादन तरीका समझाते हैं तो वही कविर शाहब जी आप करते हैं भाई एक मत हो करके अपने ख्याल को इस्थिर करके सचे प्रेम और प्यार से आप गुरू का हुकुम मानो सुर्ष सब्द के अभ्यास में लग जाओ सार सब्द को प्रगट कर लो बस जहां से आप आए वहां पहुंच जाओगे लेकिन पहले गुरू के ओपर भरोसा बहुत जरूरी है जब तक कि गुरू के ओपर भरोसा नहीं आता हमारा काम भी नहीं बनता अभी हमारी जो रस्ती है हमारी डोरी है वो हमारे सद्द करू के हाथ में है और अन्त समय में वही आएंगे तो हमें चाहिए उनी का ध्यान करना चाहिए नाम सुमरन करना चाहिए दूसरे और कितने भी महत्मा है उनके सथ संग दरसन से फायदा जरूर है लेकिन हमें ध्यान उनी का करना चाहिए जिन्होंने हमें नाम दान दिया है क्योंकि हमारी डोरी उनी के हाथ में है और लाज टाइम ही वही आएंगे वो सब्द उसी रूप में दरसन देता है सब्द तो अमर है और जो सब्द से गुरू ने हमें जोड़ा है वो कभी मरता नहीं तो ओ अंदर में है वो सब्द हमें अपने गुरू के रूप में दरसन देता है तो हमें चाहिए उनी का दरसन देना मने उसी का स्वरूप का ध्यान करना चाहिए तो अंत में वो गुरू उसी रूप में आता है और आके हमें दरसन देकर के उपर लेखे जाता है तो वही आप इसारा देते हैं कि कबिर साब जी कि ये निर्गुण बाणी है करते हैं भाई इसका अर्थ जो है संतों ने अपने अपनी भासा में बड़े अच्छी तरह से समझाया है कि भाई इस तरह से आप बजन सुमरन करके सार सब्द को प्रिगट कर लो और सार सब्द जो सब्दो सच्छन से आके पार ब्रम में ठिका हुआ है पार ब्रम से फिर सब्द निकल के नीचे का मंडल की रचना हुई है तो कहते हैं इस तरह से सार सब्द प्रिगट हो जाया तो हमारा काम बन जाया हमारा सारा ब्रम दूर हो जाता है तो महात्माव ने हमें यही समझाने की इक्योसिस किया है और पहले गुरु के उपर भरोसा आना चाहिए और गुरु को जो प्रेम प्यार दुनिया से हटा के सद्धुरु की चड़नों से जोड ले गुरु का बन के हम दुनिया कारोबार करें गुरू का दिया हुआ सुमरन बजन करते हुए नाम सुमरन करते हुए दुनिया कारोबार करें तो हमारा यह लोग और पदलोग दोनों बन जाए हम यहां भी सुखी मरने के बाद में भी सुखी तो वही आप कबिर साब जी सारा देते हैं करते हैं कि बाई, यह मैं जो कहा यह निर्गुन है निर्गुन बाणी है और इस बाणी का विचार संते ही करते हैं करते हैं बाई, कि यह बाणी जो कबिर साहब के बड़ी गूड है उन्होंने गोरकनात को भी बहुत कुछ समझाया था दोनों का आठ दिन तक विवाद चला हुआ था गुरखनाथ और कबिर साहब का उन्होंने उनको बहुत समझाय था लेकिन गुरखनाथ माना नहीं तो वही आप इसारा देते हैं कि मरहम होई सुजाने सादू ऐसा देसा हमारा जब गुरखनाथ पूसता है परिसानों के जब हार जाता है तो पूसता है अच्छा माराज आप कहां से आए है आपके कौन सा देस है तो वही आप इसारा देते हैं कि हे गुरखो मरहम होई सुजाने सादो ऐसा देसा हमारा है सादो करते हैं कोई मरह में भेदी लोग ही हमारे देस को जान सकते हैं करते हैं बिन सूरज बिन बादल जहां बिजली चमके बिन सूरज उजियारा करते हैं जिस देस में बेगर सूरज के उजाला और बेगर बादल के बरसात होते रहते हैं और वो बरसात कैसा प्रकास का यहां तो पानी गिरता है वहां प्रकास की बरसात होते रहते हैं कि बिन बादल जहां बिजली चमके और बिन सूर जोजी आरा करते हैं कि ऐसा ऐसा देश हमारा बहुत अच्छा बाणी है कबिर साहब ने वहां का बयान किया है उस देश का सतलो सच्खन का तो ओ गुरक को इतना सब कुछ बता है कि भी लाश्ट में मानता नहीं क्योंको अहंकारी था वो अपने आपका फिर सिर्जुका नहीं चाहता था लेकिन बरारा चौड़के गया फिर लोटके आया नहीं माना रुसकासी ने तो कहते हैं इस तरह से संत महत्मा समझाते हैं लेकिन उनकी बाणी का अर्थ होता नहीं समझ में आती नहीं अगर समझ में आ जाए तो काम मन जाए तो वहीं आप कहते हैं कहें कबीर ये निर्गुनी बाणी समझें संत सुजान कहते हैं ये निर्गुनी बाणी है और इसका अर्थ तो संत ही लगाते हैं साहिब कबीर ये निर्गुन गावे संत न करो विचारा इनको कहाने बताने का वो गड़िये का इनको बाद में है वो गड़िये का सेर का बच्चा गड़िये का हाथ में मिलता है उसका बच्चा नहीं तो ये लोग बिचारे लोग खाली बैठे है थोड़ा सा कुछ कहानी का टाइम के इतना बज़े का क्योंके साम को क्योंके नौ से प्रोग्राम दौलत प्राका है तो इसलिए कल ऐसा स्वाम निकलें क्या हुदर दो पर आ जीडेन व करके माराथी यहां-स्ति धस एक गुंटर प्रटंड़ा से एक गंटे प्रटंड़ इंक घंट़ थर दो गंटे करने कर दो चार गंटे कर रास्ता ठीक है लिए नहीं है शाग का सथ सम्झे ना हाँ साम को च्छे बजे है दो बुजे पहुंचे ही तुस दिल नाराज ने होने क्योंकि उच्छे बजे सह सख संग उदर ठरना पुरता है न तौम लोग दू गंटा तीन गंटा तो पहले पहुंचने चाहिए हमारी मेंजी है है Mr. Barona अब बुरो अब बुरो अब शब शब लो अब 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 भी अब अब लो अब लो अब रहे दो मोब अब लो अब अब मोब अब बुरो अब बट अब in अजयोची अरोगला है